और अब खबरे विस्तार से कोरोना के फिर तेजी से बढ़ रहे संक्रमन के मद्दे नजर पहली से आठ वी तक नीजीवा सरकारी सभी स्कूलों को बंद रखने का फैसला नागपूर प्रशासन द्वारा लिया गया है इस समन में पालक पंत्रे नीतिन राउत्ते विविद मुद्दो पर मीडिया से बाक्चित भी की अबी तिसरी लहर भी भारत में आ चुकिये और उससे हमारा प्रदेश भी जुलस चुका है उसमें और नागपूर शहर भी और जिला भी हम उसमें आ रहा है ऐसे वक्त हमारे जिले के सभी नागरिक भाईयों बहनों से मेरी विनंती रहेंगी कि अपनी जान बचेगी तो अपन और ज्यादा अच्छा काम कर सकेंगे तो इसलिए पहले हमने हमारी जान बचानी की चिंता करनी चाहिए क्योंकि जो उमाय क्राण यहां पर आया हुआ है यहां बहुत स्पीडिली बढ़ रहा है उसकी बढ़ने की स्पीड बहुत ज़्यादा है और उसके वज़े से हम लोगों ने उसको रोक लगाने के कुछ निकस्ट बनाये है उस निकस्ट के अनुसार हम यहाँ पर काम कर रहे है जहां तक आपने देखा हो कि यह सिजन में सर्दी बहुत जादा है सर्दी गिरने का जो भी परिणाम है वो आदमी छीकता है या उसका आवाज से खासी के आवाज से बाहर जाता है तो उससे स्प्रेड हो सकता है अगर उसने पकड़ लिया होगा डिसीजने तो इसलिए उसको ध्यान में रखते हुए हम कुछ यहां पर चीजे करना चाह रहे है इसमें स्कूले हम पेरी अर्बन तक के एक से आड़ तक के जो कक्षा है उसको कुछ दिनों के लिए बन करने जा रहे है और शाष्कियत और नीम शाष्कियत और प्राइविट की जो कार कारेल है उसमें आर्टी पीसीर बंदन करक होंगे जिस प्रकार से विदान सभा में हम दो वैक्सिनेट होने के बावजुद भी हमको आर्टी पीसीर करा कर सुरक्षा के दृश्टिकों से अंदर जाने दिया गया उस प्रकार से बंदन यहां पर भी आएगा क्योंकि बड़ हो जाए